अब है इस स्वागत करता हूं दोस्तों मैं हिते शुपता आपका आपके अपने चनल मार्केटिंग फंडास पर दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि फेस्बुक ओपन ग्राफ क्या है इसका किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं इससे क्या benefit मिलता है आपको SEO में और दोस्तों इसको ओजी टैग के नाम से भी जाना जाता है तो यह फेस्बुक का टैग होता है जिसको ओजी टैग या ओपन ग्राफ कहते हैं दोस्तों तो इसका क्या यूज है क्या benefit और कैसे इसको आप SEO में यूज कर सकते हैं फेस्बुक में यूज कर सकते हैं इस तुटोरियल में मैंने प्रॉपर explain कर रहा है समझाया है तो चलते हैं हमारी computer screen पे और सीखते हैं तो दोस्तों फेस्बुक ओपन ग्राफ और इसको ओजी टैग भी बोला जाता है ये और गैनिक ट्रेफिक लाने के लिए शोशल मीडिया से ट्रेफिक लाने के लिए आपकी वेबसाइट पे यूनिक विजिटरस लाने के लिए बहुत ही effective ट्रेक है और इससे आपकी वेबसाइट पे और गैनिक ट्रेफिक आता है फेस्बुक के तुरू अब इसको यूज कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता जैसे यह हमारी वेबसाइट है एक ब्लॉग है ब्लॉग की साइट है उसमें यह ब्लॉग है जिसका यह पूरा पेज है ठीक है आप दोस्तों चाहिए हो चाहे वेबसाइट हो जैसे एक हैस्टेमिल की साइट है वो ब्लॉग है ठीक है तो इस तरीके से आपकी साइट हो या वेबसाइट हो उसका कोई भी हम एक पेज लेते हैं अभी तो दोस्तों ओपन ग्रैफ क्या है कि जब फेस्बुक पे हम किसी भी पेज का URL शेयर करते हैं जैसे आप हम फेस्बुक ओपन करेंगे अब फेस्बुक ओपन करने के बाद यहां पर हम जब कोई चीशेयर करते हैं ठीक है अब यहां पर हम पेस्ट कर देता हूं वह URL अब यहां पर देखिए यह URL डालते हैं पेज को फैच करा अब दोस्तों यहां पर भी एक सिंगली में जा रही है यहां पर टाइटल आ गया डिस्क्रिप्शन आ गई ठीक है अब दोस्तों यह हमारा URL है अब यहां पर कई बार क्या होता है एक पेज की मल्टीपल इमेजिस भी आ जाती है क्योंकि एक पेज में मल्टीपल इमेजिस हो सकती है तो वह अच्छा नहीं लगता या वो कोई इमेज आ रही है जो हम नहीं चाहते है इस पेज पेज जब भी हम शेयर करें वह इमेज आए हम कोई और भैतर इमेज चाहरें तो उसके लिए एक ही तरीका होता है उसका तरीका होता है दोस्तों कि आप अपनी जैसे वर्ट्प्रेस के अगर आपकी वेबसाइट है यह कोई आपका तो उस CMS में हम जाएंगे जैसे हम अपनी उस ब्लॉग की वेबसाइट के वर्ट्प्रेस के थीम में आगए अब यहाँ पर जब हम डैशबूर्ट पे आए यहाँ पर नीचे देखिए पोस्ट का है यहाँ पर हम और पोस्ट पे जाएंगे वेबसाइट के पेजिस ह जाते ठीक है तो जो वेबसाइट की पेजिस होते हैं अब यहाँ पर पोस्ट पे आए तो यहाँ पर हमारे उस ब्लॉग जा रहे हैं जो की हमने डाल रखे हैं तो इस ब्लॉग पर हम आते हैं एडिट करते हैं जिस ब्लॉग को मैंने आपको अभी वहाँ पर शेयर करा है त तो जब हम कोई भी चीज Facebook पे इस पर URL को शेयर करें तो यह image हो और साथ में यह Yoast SEO का plugin है इसको भी हमने इंस्टॉल करना बता रखा है हमारे चैनल में इसका टुटोरियल है जिससे कि आप देख सकते हो कैसे WordPress में Yoast SEO का plugin इंस्टॉल करें अब हमें यह एक SEO के लिए ही करा जा रहा है जो मैं आपको Facebook उपन ग्राफ बता रहा हूँ अब मैं यहाँ पर शोचल का यह लिंक आ रहा है Yoast SEO में उसको क्लिक करूँगा अब यहाँ पर दोस्तों क्या है इस पेज़ का यहाँ पर अब मैं सेलेक्ट करूँगा Facebook के ट्विटर और बहुत ही attractive, unique, informative आप title description रखिए जिससे की customer, user attractor यह मैंने title लाज दिया हम तो बस जमी के लिए डाल रहे हैं आपको सिखाने के लिए और यह description है दोस्तों यह description copy की और यह description वाले box में जाके डाल दी तो SEO में हर page में आप relevant title इस तरीके से डाल सकते हो description इस तरीके से डाल सक करें image आपके content को compliment करें और जो content आपके blog में है उससे related ही title description होना चाहिए अब दोस्तों जैसे यहां पर आपने देखा था यह वाली image शो हो रही है अब मैं चाहता हूं यह वाली image शो हो ठीक है यह वाली तो अब इस image को आपको अलग से upload करना पड़ेगा ठीक है यह upload image को option द ध्यान रखेगा इसी size का डाली तो perfect दिखेगा अब upload image पर क्लिक करेंगे upload करेंगे जहां पर भी आपने file रखे हुई है अब हमने क्या है हमने desktop पे इस image को size में करके रखा हुआ है ऐसे ही आप उस image को upload करोगे जो भी recommended size होता है और जैसी वह image upload हो जाएगी तो यहां पर आप देखिए अब इसमें alt text यह हमें देना है तो हमेशा आप अपनी image को एक title दीजिए ठीक है एक नाम दीजिए जो की हम अभी हम इसको ही दे देते हैं ठीक है डमी के लिए बट नाम देना जरूरी है चाहाँ कोई keyword दीजिए चाहाँ उससे related को informative नाम दीजिए यह तो हमने भी डमी के डाल दिये हैं तो हम क्योंकि और image को भी आपको नाम देना है जिससे वो SEO में work करें crawl करें Google उसको भी title भी दिया है हमने caption देना चाहो तो यहां पर आप caption भी दे सकते हो ठीक है like हमने अभी दे दिया caption ठीक है हमने caption दे दिया healthy lifestyle यह हमने भी demo के लिए लिख दिया अब इसको हम use करेंगे इस image को ठीक है तो अब यह हमने update करा अब यहां पर update पर click करेंगे तो यह update होगा यह update हो गया है अब हम क्या करेंगे friends अब हम उसी पर वापस जाएंगे इसको refresh करेंगे इस page को ठीक है इस page को हमने refresh करा अब इस URL को हम दुबारा copy करेंगे वापस गए इसको बन करेंगे एक बार इस page को पूरा सा refresh कर लेते है ठीक है जिससे fresh तरीके से दुबारा से डालेंगे इसको पहले page पूरा लोड हो जाए अब यहाँ पर load होने के बाद page अब यहाँ पर मैं वो जो refresh जो दुबारा यह वरल हमने कर रहा था उसको मैंने डाला ठीक है तो अब हमें इसको हाँ अब दुबार अब दोस्ते एक चीज़ देखेगा अब यहाँ पर हमारे अपडेट करने के बाग जूर भी फेस्बुक में वो image उसने नहीं लिया और वो content नहीं लिया कई बार ऐसा हो जाता है और कई बार वो ले भी लेता है तो इसके लिए फेस्बुक का अपना एक साइट है जिसको आप गूगल में सर्च कर सकते हो लाइक फेस्बुक लिख लिजिए यह फैट बेड डी बगर करके है अब यहाँ पर आप जाईए इसको ओपन के लिए फेस्बुक का अपना डवेलपर लिंक है अब उस यूरल को आप यहाँ पर ठीक है अब यहाँ पर आप देखिए देखिए यह हमारा जो हमने अभी रिसेंटल टाइटल डिस्क्रिप्शन जो डाला था देखिए जो मैंने अभी डाला था वो सब वापस आ गया अब हम क्या करेंगे अभी चार सेकिंड पहले ही अपडेट हुआ है ठीक है दोस्तों अ अब हमें क्या करना है फेस्बूक पर जाना है और इसको बंद कर देते हैं एक बारी फिर से रिफ्रेश कर ले दे अब रिलोड होने के बाद पेस्ट रिफ्रेश होने के बाद हम दुबारा से महाँ पर जो लिंक है फ्रेश लिंक है इसको उसी लिंक को पेस्ट करेंगे अब यह फेच कर रहा है अब देखें दोस्तों हो गया इमेज आगे टाइटल आगे सब कुछ आगया तो दोस्तों इसी तरीके से अब जब भी इस पेज गो वेबसाइट के पेज को या यूरल को कहीं पर भी हम शेयर करेंगे पोस्ट करेंगे ठीक है यह तो फेस्बुक पे ओजी टैग हो गया कहीं पर भी हम भी इसको करेंगे यूरल को तो वो यह इमेज टाइटल दिस्क्रिप्ष्ट्न के संग होगा तो इस से आप के उस पेज को एक देजिक कर सकते हो कहीं भारि साइट स्यटिक साइट भी होती है ठीक है पर कोई सेमेज पर पैनल नहीं होते तो इसको दोसों पहले में बता दो इसको आप पोश्ट करोगे तो यह पोश्ट हो जाएगा और यह फेस्बुक में शेयर हो जाएगा तो उन लोगों पे यह पहुंच जाएगा कोई भी आपके श image पर click करेगा URL यूघर पर click करेगा तो आपकी website पर चला जाएगा तो इससे ज्या होगा कि जब यह कहीं शेयर करा गया लोगों को पसंद आया उनों ने click करा तो आपकी website पर आये तो ट्रैफिक बढ़ा आपका traffic इनक्रीज हुआ organically अब मैं बता रहा था आपको static website के लिए ठीक है तो इसको हम करेंगे close एक बारी facebook को फिर से refresh कर देते हैं अब मैं अपनी एक site पर आता हूँ static site है जैसे media भाई मारी जो इसी की website है static website है अब दोस्तों इस में static website में क्या होता है जो आपका designer developer होता है उसको आपको क्या करना होता है कि ये आपको og tag का यहाँ पर code लगवाना होता है जैसे head के अंदर जो title के अंदर आपको क्या करना होता है देखिए og tag मतलब facebook का open graph है og tag open graph तो यहाँ पर देखिए हमारे media भाई का जो home page है इस particular page में og tag लगा हुआ है ठीक है यहाँ पर title में ये title डाला हुआ है यहाँ पर आप देखिए image लगाई हुई है auto करके देखो image आ रही है ठीक है तो अब क्योंकि हमने ये लगा रखा है हम जब भी कोई हमारा home page का URL हम कहीं पर भी share करेंगे किसी को भी भेजेंगे अपना home page चाया WhatsApp पे share किजिए Facebook पे share किजिए कहीं पर भी share किजिए तो देखिए Facebook में जाता हूँ अब Facebook में मैं अपना इस URL को paste करता हूँ ठीक है तो अब दुबारा से एक बड़ी reload करना पड़ेगा हमें ठीक है हाँ ठीक है refresh करा हमने तो देखिए अपने आपको कि हमने काम कर रखा था हमारे URL डाला है यह हमारा auto वाले image आ गया ठीक है यह हमारे title वगारा आ गया ठीक है हम प्रीट्वार में located है सब कुछ आ गया तो इस तरीके से बहुत फायदा होता है अगर आप एक page को website के हर page को आप proper title दो एक image दो description दो SEO में बहुत benefit होता है organic traffic आता है कहीं पर भी शेयर करोगे आपकी branding एक professional यह एक trend है यह एक तरीका है जो आपको Google ने बता रखा है Facebook ने बता रखा है इस तरीके से आप अपने pages को बनाईए share कीजिए और Facebook open graph के थूरू बहुत सारा organic traffic अपनी website पे लाईए और यह SEO के लिए बहुत बढ़ी ट्रिक है तो इसी तरीके से कीजिएगा तो दोस्तों अच्छे से आपको समझ में आयोगा फिर भी कोई डाउट है comment section में comment कीजिए हम आपको support करेंगे आपको help करेंगे दोस्तों इसी तरीके से हम लगातार आपके लिए अलग-अलग platforms के ओपर वीडियो बना रहे हैं ताकि हम आपको digitally empower कर सके तो इस चैनल को आप जादे से आपके जिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन जब दबाईएगा थेंक्यू फॉर वाचंग मार्केटिंग फंडर्स